देखिए, आज हम आपको एलसीएम बताएंगे और ध्यानपूर्वक इसे समझने का प्रयास करें। मेरा गारंटी है कि आपको समझ में ज़रूर आएगा। अगर आएगा तो हमारे वीडियो को शेयर ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। ये देखिए, हमने टू का टेबल लिखा है। यहाँ पे देखिए कितना लिखा है, बारह और अट्ठारह। बारह और अट्ठारह का क्या करना है, एलसीएम। तो बारह और अट्ठारह ये किस पहाड़े में आता है, तो दो के पहाड़े में आता है। ये बारह कितनी बार में आता है, छः बार में। दो छंग बारह, दो निम अट्ठारह। देखिए अगर इसका हम गुणा करेंगे तब भी बारह ही आएगा। छः दूनी बारह, नौ दूनी अट्ठारह। देखिए ये छः और ये नौ, ये छः किस पहाड़े में आता है, दो के। दो तिया छः, नौ तो नहीं आता, इस वजह जो नहीं आता उसे उतार देंगे। फिर ये तीन किस पहाड़े में आता है, तीन के, और ये नौ भी तीन के पहाड़े में, तीन एकम तीन, ये नौ है, तीन तिया नौ, ये तीन के पहाड़े में नौ भी आता है, तीन एकम तीन, तीन तिया नौ। अब देखिए एक का मतलब कुछ नहीं है, यानी अब देखिए यहाँ पे ये तीन है, एक आ गया तो एक तो उतार देंगे हम, तीन है, तीन एकम तीन, जब तक एक एक ना आ जाए तब तक हमारा ये प्रोसेस जो है ऐसा ही चलता रहेगा। यहाँ पे एक आ गया, अब इसको भी हमें एक लाना होता है। जैसे तीन एकम तीन किया गया, तीन तिया नौ, फिर एक आया, एक को उतार देंगे, तीन एकम तीन। अब देखिए इनका मल्टीप्लाई कर देंगे, दो गुणे दो, तीन गुणे तीन, दो दूनी चार, चार तिया बारह, बारह तिया छत्तीस। देखिए ये है चार है तीस है, इसका भी ऐसे ही कर देंगे। ये चार किससे कटेगा, दो के पहाड़े में, दो दूनी चार, दो दूनी चार, ये तीस है। ये कैसे काटेंगे, देखिए अगर इसको आपको ना काट मिले तो ऐसे भाग भी देकर हम काट सकते हैं। जैसे ये तीस है, इसको हम दो से भाग देकर काटेंगे, दो एकम दो, तीन में से दो गया एक बचा, ये जीरो है जीरो, दो पंजे दस। देखिए तो हमारा क्या हो गया, ये कट गया। इसी तरह हम इसको काट सकते हैं। तो दो चाहे तो ऐसे डायरेक्ट दो एकम दो, ऐसे छोटा सा दो कर दो, तीन में से दो गया एक बचा, फिर दो पंजे दस, बाद में फिर मिटाल दो, फिर दो एकम दो, इसे काट देंगे, फिर पंद्रह है नहीं आता दो के पहाड़े में उतार दिया जाएगा। फिर देखिए एक आ गया, यहाँ भी एक लाना है, तो हम ये पंद्रह किस पहाड़े में आता है, तीन की, एक नहीं आता उतार दो, तीन पंजे पंद्रह। फिर देखिए एक नहीं है, फिर पाँच है, तो ये पाँच किस पहाड़े में आता है? पाँच के पहाड़े में। पाँच एकम पाँच। बस हमारा अब इसको क्या करेंगे, मल्टीप्लाई करेंगे। दो गुणे दो, फिर तीन गुणे पाँच, इसको हमने उतार लिया। अब इसका मल्टीप्लाई कर दो, दो दूनी चार, चार तिया बारह, बारह पंजे साठ, हमारा आंसर आ गया साठ। यानी अगर इसका एलसीएम कोई पूछेगा तो कितना आएगा, साठ। इसी तरह हम एलसीएम को करेंगे। देखिए अगला हम एलसीएम कैसे करेंगे। यहाँ पचास है, यहाँ दस है, यहाँ तीस है, यहाँ पैंतीस है। इनका एलसीएम कैसे निकालेंगे, बिल्कुल वैसे ही निकालेंगे। जैसे यहाँ पचास है तो हम क्या करेंगे, ये दो के पहाड़े में पचास हमारा कट जाता है। कैसे कटता है ध्यानपूर्वक देखिएगा। अगर दो से हम भाग देंगे पचास को, दो दूनी चार, पाँच में से चार गया, एक बचा, ये जीरो है उतर गया, दो पंजे दस, यानी कितनी बार में ये कटा, पच्चीस बार में। तो एक तरीका ये है, एक तरीका ये भी है। दो दूनी चार ऐसे करेंगे तो पाँच में से चार गया, एक बचा, तो यहाँ दस हो गया। फिर दो पंजे दस, कॉमा लगा लगा दिया, लगा दिए। दो के पहाड़े में दस कितनी बार में, दो पंजे दस, कट गया। अब देखिए ये पच्चीस है, ये पाँच है, ये किसके पहाड़े में आता है, पाँच के पहाड़े में आ जाता है। पचोम पच्चीस, पाँच एकम पाँच। अब देखिए ये पाँच किस पहाड़े में, पाँच के पहाड़े में, पाँच एकम पाँच। अब देखिए दोनों साइड में एक एक आ गया, यानी हमारा ये हल हो चुका है। अब देखिए इसका मल्टीप्लाई करना है, एलसीएम, एलसीएम कितना आया, दो गुणे पाँच गुणे पाँच, तो दो पंजे दस, दस पंजे पचास का एलसीएम कितना आया, पचास। दो पंजे दस, दस पंजे पचास। अब देखिए इसको भी ऐसे ही हम करेंगे। अगर आप ऐसे ना कर पाएँ तो आप इसको भाग देकर भी ऐसे कर सकते हैं, जैसे हमने आपको सिखाया। दो एक कम दो, तीन में से दो गया एक, दो पंजे दस। चाहेंगे तो आप ऐसे भी कर सकते हैं, वरना ये भी तरीका दो एक कम दो, एक बचा, तीन में से दो गया एक बचा, दो पंजे दस। ये पैंतीस है, नहीं कटेगा, इसलिए इसको हम उतार देते हैं। अब देखिए दो के पहाड़े में ये तो नहीं कटेगा, ना ही ये कटेगा, क्योंकि इसके लास्ट में पाँच है, इसके भी लास्ट में पाँच, तो इसको इसको तीन से काट सकते हैं। तीन पंजे पंद्रह, यहाँ पाँच है, यहाँ तीन है, तो ये नहीं कटेगा, तो इसको हम ऐसे ही उतार देंगे। अब देखिए ये पाँच है, ये पाँच पैंतीस है, इसको पाँच से काटते हैं, क्योंकि जिसके लास्ट में पाँच, शुरुआत में जिसके लास्ट में पाँच हो वो पाँच से ही कटता है। तो पाँच एकम पाँच, पाँच सत्ते पैंतीस। अब देखिए अब किसका पहाड़ा पढ़ेंगे, सात का।
सात एकम सात। अब देखिए इनका मल्टीप्लाई करेंगे, एलसीएम बराबर दो गुणे तीन गुणे पाँच गुणे सात, दो तिया छः, पाँच छः पंजे तीस, तीस सत्ते सात तिया इक्कीस, सात दो सौ दस। इसका एलसीएम कितना आ गया? दो सौ दस। यही हमारा आंसर है। तो इस तरह से आप एलसीएम सीख जाएंगे और चैनल को सब्सक्राइब करें।